नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज GIC प्रवक्ता इतिहास प्रैक्टिस सेट 33 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलिए, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। तो ये प्रैक्टिस सेट 33 है और ये लास्ट वीडियो है GIC प्रवक्ता का, क्योंकि आज एग्जाम है और एग्जाम के लिए आप लोगों के लिए बेस्ट ऑफ लक सबसे पहले। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। तो चलते चलते इसको आप लोग देख लीजिएगा। देखिए पहला क्वेश्चन है इसमें, निम्नलिखित में से कौन चित्रकला की कोटा कलम का आश्रयदाता था? कौन जो है चित्रकला की कोटा कलम का आश्रयदाता था? दिया इसमें बलवंत सिंह, गोवर्धन सिंह, सावंत सिंह या उमेद सिंह। तो कोटा कलम का आश्रयदाता था, तो इसका आंसर होगा D, Umaid Singh. Umaid Singh. Question number 2 है कथन और कारण से। देखिए दिया इसमें कथन, यूरोपीय व्यापारियों ने भारत में हुंडी प्रणाली का प्रचलन किया। कारण दिया है हुंडी मुगल भारत में प्रचलन में थी। तो इसमें तो ए वाला गलत है, लेकिन डी इसमें सही है, आर सही है इसमें। तो ए गलत है और आर सही है, तो इसका आंसर देखिए डी होगा इसमें, ए गलत है आर सही है। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, फोर्ट सेंट जॉर्ज भारत के किस राज्य में स्थित है? फोर्ट सेंट जॉर्ज जो है भारत के किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र या केरल में। तो ये स्थित है कहाँ पर? तमिलनाडु में। इसका आंसर हो जाएगा ए, तमिलनाडु। तमिलनाडु या मद्रास भी दे सकता है ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, निम्नलिखित में से किसने मोहम्मद शाह से जगत सेठ की उपाधि प्राप्त की थी? मोहम्मद शाह से जो है जगत सेठ की उपाधि किसने प्राप्त की थी? दिया है फतेह चंद, हीरानंद शाह, ओमी चंद या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, फतेह चंद। ये बंगाल के प्रसिद्ध व्यापारी थे फतेह चंद, और इनको मुगल बादशाह मोहम्मद शाह ने जगत सेठ की उपाधि से सम्मानित किया था। क्वेश्चन नंबर 5 है, बंगाल के उन जिलों की पहचान कीजिए जिनके राजस्व प्रशासन को 1760 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी को हस्तांतरित करके मीर कासिम ने बंगाल की नवाबी प्राप्त की थी। तो कौन-कौन इसमें जिले हैं? वर्धमान, मिदनापुर, हुगली या ढाका, चटगांव, हुगली या हुगली, हावड़ा, मिदनापुर, मुर्शिदाबाद, बालासोर या चंद्रनगर। इसमें आंसर देखिए ये वाला सही होगा, वर्धमान, मिदनापुर और हुगली।
क्वेश्चन नंबर छः है, नीचे दिए गए कूट से घटनाओं को सही कालानुक्रम में बैठाना है। तो यहाँ कुछ घटना दी गई, इसको सही क्रम में बैठाना है। तो सही क्रम में बैठाने के लिए जैसे दिया है बंगाल में द्वंद्व शासन की समाप्ति कब हुई थी, तो इसका डेट याद रहेगा तभी आप इसको सही क्रम से बैठा सकते हैं। तो ये बहत्तर में हुआ था सत्रह सौ। इलाहाबाद की संधि पूछेगा तो ये हुआ था सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। प्लासी का युद्ध जानते ही हैं सत्रह सौ संतावन में। वांडीवास का युद्ध सत्रह सौ साठ में। ये क्रम है, अगर क्रम इसका देखेंगे तो सबसे पहले ये सत्रह है, सत्रह सौ संतावन, तो प्लासी का युद्ध सबसे पहले हुआ था तीन, इसके बाद प्लासी के बाद ये, यानी तीन चार, चार के बाद देखिए दो और एक, ये इसका अगर इसका मैं हटा दिया हूँ ऑप्शन, तो इस टाइप से ऑप्शन में आपको मिलेगा, तो तीन चार एक दो इसमें सही होगा। कुल मिलाकर डेट याद रहेगा तो आप क्रम बैठा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, निम्नलिखित में से कौन लॉर्ड कॉर्नवालिस के न्याय से संबंधित सुधारों में उसका सलाहकार था? Jonathan Duncan, Charles Grant, James Grant या सर विलियम जोन्स। तो कौन था? तो ये था sir William Jones. D answer होगा इसमें sir William Jones. Question number आठ है, आंग्ल मराठा युद्ध से संबंधित निम्नलिखित संधियों पर विचार कीजिए। कौन इसमें जो है कालानुक्रम सही है ये पूछ रहा है। इसमें भी आपको डेट याद रहेगा तभी आप सही लगा पाएंगे। तो चलिए देखते हैं इसमें डेट इसका क्या होगा। तो अर्जुन गांव की संधि अगर पूछता है तो ये हुआ था तीस दिसंबर 1803 को, तीस दिसंबर 1803 को अर्जुन गांव की संधि। देवगांव की अगर संधि पूछेगा इसका डेट तो ये हुआ था सत्रह दिसंबर 1803 को ही। और बेसिन की संधि पूछेगा कब हुआ था तो ये हुआ था इकतीस दिसंबर, यहाँ पर 1802 हो जाएगा। तो आप क्रम मिला लीजिए कौन से इसमें करेक्ट आंसर होगा, तो डी वाला इसमें सही आंसर होगा, यानी नीचे से घट रहा है तीन दो एक। क्वेश्चन नंबर नौ है, सामाजिक तथा आर्थिक संगठन तत्वबोधिनी सभा तथा उससे जुड़ी पत्रिका तत्वबोधिनी का प्रारंभ किसने किया था? दिया है राम मोहन राय, राधाकांत देव, देवेंद्रनाथ टैगोर या द्वारकानाथ टैगोर। इसका आंसर हो जाएगा सी, देवेंद्रनाथ टैगोर।
क्वेश्चन नंबर दस है, सुमेलित करने वाला, चलिए इसको सुमेलित कर लेते हैं। जोनाथन डंकन, तो ये जो है बनारस में अस्थायी बंदोबस्त से संबंधित थे। टॉमस मुनरो, तो ये रैतवाड़ी बंदोबस्त से। कार्नवालिस, तो ये जो है बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त से। हाल्ट मैकेंजी, तो ये है महालवाड़ी बंदोबस्त से। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, भारत में अंग्रेजी शिक्षा के प्रचार में सहायता करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी संस्था प्रथम थी? तो कौन सी संस्था प्रथम थी? दिया है Baptist Mission College Serampore, Hindu College Calcutta, Elphinstone College Bombay या मेयो कॉलेज अजमेर। इसमें प्रथम पूछ रहा है, प्रथम संस्था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा B, Hindu College Calcutta. Question number बारह है, सहायक संधि को स्वीकार करने वाला सर्वप्रथम राज्य था। तो ये हैदराबाद था, सबसे पहले सहायक संधि को स्वीकार किया था हैदराबाद। डेट पूछेगा कब, तो ये था सितंबर सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में। ये अंठानवे है, सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में हैदराबाद ने जो है सितंबर के महीने में वेजली की सहायक संधि स्वीकार की थी। मैसूर की बात करें तो ये सत्रह सौ निन्यानवे में किया था सहायक संधि स्वीकार मैसूर। अवध, अवध किया था अठारह सौ एक में, अठारह सौ एक ईस्वी में। सतारा, सतारा का देखिए, सतारा जो है अठारह सौ चार में। अवध, पेशवा, बड़ार, सिंधिया, जोधपुर, तो ये सब सहायक संधियां स्वीकार किया था। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने सती प्रथा को अवैध घोषित किया? कौन सा अधिनियम था? अठारह सौ उनतीस का रेगुलेशन अधिनियम, रेगुलेशन अधिनियम चौदहवां, अठारह सौ उनतीस का रेगुलेशन अधिनियम पंद्रहवां, अठारह सौ उनतीस का रेगुलेशन अधिनियम सोलहवां, अठारह सौ उनतीस का रेगुलेशन अधिनियम सत्रहवां। कौन था इसमें? तो डी वाला था, अठारह सौ उनतीस का रेगुलेशन अधिनियम अधिनियम सत्रहवां नियम द्वारा सती प्रथा को जो है अवैध घोषित किया गया था। क्वेश्चन नंबर चौदह है, the Precepts of Jesus the guide to peace and happiness नामक शीर्षक पुस्तक निम्नलिखित में से किसने लिखा? दिया इसमें Ram Mohan Roy, Michael Madhusudan Dutt, Thomas Babington Macaulay या विलियम कैरे। तो इसमें आंसर हो जाएगा ए, राम मोहन राय, यानी राजा राम मोहन राय। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, फराजी विद्रोह का नायक कौन था? फराजी विद्रोह का नायक कौन था? दिया है आगा मोहम्मद रजा, ददू मियाँ या शमशेर गाजी या वजीर अली। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, ददू मियाँ। क्वेश्चन नंबर सोलह है, अठारह के इंडिया एक्ट फाइव ने किस बात को अवैधानिक बनाया था? बाल विवाह, शिशु हत्या, सती या दास प्रथा? तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका डी, दास प्रथा को। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, ठाकुर कौशल सिंह ने जो अठारह सत्तानवे विद्रोहियों से जुड़ गए, किसने अंग्रेजी सेना को हराया और कहाँ का प्रमुख थे? तो इसने जो है अंग्रेजी सेना को हराए भी थे और कहाँ के ये प्रमुख थे? ठाकुर कौशल सिंह, ठाकुर कौशल सिंह इनका नाम था। तो ये थे अहुआ के, अहुआ ये राजस्थान में पड़ेगा स्थान। क्वेश्चन नंबर अठारह है, अठारह सौ पैंसठ में बंगाल में घटित नील विद्रोह के नेता का नामोल्लेख कीजिए। तो नील विद्रोह के नेता कौन थे इसमें? बंकिम चंद्र चटर्जी, दीनबंधु मित्र, राधाकांत देव या शिशिर कुमार घोष। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा B, Dinbandhu Mitra. Question number उन्नीस है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम सचिव कौन था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम सचिव था अल्लान ऑक्टेवियन ह्यूम, जिसको ए ओ ह्यूम के नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस है, 1904 में क्रांतिकारियों की गुप्त सभा अभिनव भारत का गठन किसने किया था? ये किए थे बी डी सावरकर ने। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, इंडिया लीग तथा इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस नामक राजनीतिक संगठनों का संस्थापक कौन था? दिया गोपाल कृष्ण गोखले, इसमें कूट से देना है सुरेंद्रनाथ बनर्जी, रहमतुल्लाह सयानी, डब्ल्यू सी बनर्जी। इसमें केवल दो वाला सही है, तो केवल आंसर इसमें बी हो जाएगा, केवल दो इसमें सही है, सुरेंद्रनाथ बनर्जी। क्वेश्चन नंबर बाईस है, सुमेलित करने के लिए, चलिए इसको सुमेलित करते हैं। अहमदिया आंदोलन मिर्जा गुलाम अहमद से संबंधित है। देवबंद आंदोलन तो ये मोहम्मद कासिम नौतवी से। नदवत उल उलेमा आंदोलन तो ये संबंधित है किससे? शिबली नुमानी से। और अहल ए हदीथ आंदोलन कादियानी, तो ये वली उल्लाह से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, 1906 में गठित डिस्प्रेस क्लास मिशन सोसाइटी के प्रथम प्रेसिडेंट कौन थे? अंबेडकर, चंदावरकर, गोपाल कृष्ण गोखले या ज्योतिबा फूले। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, चंद्रावकर। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, इंग्लैंड में आरंभिक भारतीय इंग्लैंड में आरंभिक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेता किस पत्र का प्रकाशन करते थे?
इंडिया या इंडियन, इंडियन ओपिनियन या द लीडर की। इसका आंसर हो जाएगा ए, इंडिया की। तो इंडिया नामक साप्ताहिक पत्रिका था ये। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए और अंतिम क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने काकोरी कांड में मुकदमे का सामना नहीं किया? आसफुल्ला खां, चंद्रशेखर आजाद, राजेंद्र लाहिड़ी या रोशन सिंह। इसमें आंसर हो जाएगा बी, चंद्रशेखर आजाद। चंद्रशेखर आजाद ने जो है काकोरी कांड के सामना नहीं किए। हाँ, ये जो है शहीद पार्क में, इलाहाबाद के शहीद पार्क में जो है अपने अपने ही गोली से अपनी कनपट्टी पर लगा के मार लिए थे ये। तो ये काकोरी कांड में नहीं फंसे थे, उससे फ्री थे ये। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।